नमस्कार, मैं Amarendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो आज अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं कहीं से भी, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आपको हम ऐसी हकीकत बताने जा रहे हैं जो आपके संज्ञान में नहीं आई। कारण इसका स्पष्ट है कि सरकार अपने यहाँ जीनोम सीक्वेंसिंग की मशीन नहीं लगा पाई है और कोरोना के बढ़ते खतरे तीसरी लहर में क्या होगा, तमाम अनिश्चितताओं के बीच झारखंड में कोरोना का सबसे खतरनाक वेरिएंट जो है वो सामने आया है। जी हाँ, इस पूरी रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से खतरा कितना बड़ा है अगर हम नहीं चेते तो। सरकार के आंतरिक सर्वेक्षण में यह बात सामने आई है कि बहुत सारे जिलों में अभी भी कोविड प्रोटोकॉल का पालन ठीक तरीके से नहीं हो रहा है। इससे झारखंड सरकार को चिंतित होना चाहिए। हेमंत सोरेन की चिंता जो है वो बढ़ गई है। हालांकि तमाम प्रशासनिक पदाधिकारियों को, तमाम जिला के उपायुक्तों को और सिविल सर्जनों को कहा गया है कि वो स्थिति पर निगाह रखें। रांची की अगर हम बात करें तो आपको पता है कि यहाँ पर कोरोना संक्रमण के जो ये फिर से जो तेजी थोड़ी सी देखी गई थी, उसमें ज़्यादातर केसेस शुरुआती तौर पे रांची से मिले थे। लेकिन दोस्तों, हकीकत दूसरी लहर में आपने देखा होगा कि किस तरीके से संक्रमण का केस जो है वो बढ़ रहा था राज्य के अंदर। सर्वे कराया गया था और अब जो हम रिपोर्ट आपको बताएंगे वो आपको हैरान कर देगी। धनबाद समेत झारखंड के पांच जिलों में कोरोना का अलग तरीके का वेरिएंट मिला है। जी हां, ये कप्पा वेरिएंट है B point one point six one seven point one. अब इस वेरिएंट में ऐसी क्या बात है जो इसे रेरेस्ट श्रेणी में रखा जाता है? आपको पता होगा जैसे जिस तरीके से डेल्टा डेल्टा प्लस की हम जब बात करते हैं, भुवनेश्वर ओडिशा के लाइफ साइंस लेबोरेटरी ने पूरी रिपोर्ट जो है राज्य के तीन सौ चौवन सैंपलों की जीनोम सीक्वेंसिंग में यह बात पता लगा है कि पैंसठ सैंपल्स जो थे कोरोना के कप्पा वेरिएंट के मिले हैं। अब ये कप्पा वेरिएंट जो है वो इतना खतरनाक क्यों है? झारखंड में इस वेरिएंट का मिलने का मतलब क्या है? अभी जो फिर से केसेस में बढ़ोतरी देखी जा रही है, इसमें 70 से 80 परसेंट केसेस जो हैं वो प्रवासी लोगों के हैं, यानी कि जो झारखंड के हैं बाहर गए, वहां से यहां आए। हालांकि सरकार तमाम दावे कर रही है, एयरपोर्ट से लेकर रेलवे स्टेशन तक सरकार अपनी चेकिंग की दावे कर रही है, पीठ थपथपा रही है, लेकिन हेमंत सोरेन सरकार की चिंता जो है वो बढ़ गई है। 11 अप्रैल से 9 जून 2021 के बीच 15 जिलों से आठ सौ छियानवे सैंपल्स जांच के लिए भुवनेश्वर लैब भेजे गए। अब भुवनेश्वर लैब क्यों भेजे गए? क्योंकि मैं लगातार इस पर बातचीत करता हूं, तो आप सभी हमारे दर्शकों को पता होगा कि झारखंड में जीनोम सीक्वेंसिंग की मशीनें जो हैं वो नहीं हैं। तो फाइनली कहीं ना कहीं से जांच तो कराना ही होगा और इसमें 350 केस जो हैं वो वेरिएंट ऑफ कंसर्न के और पैंसठ, दो सौ पचास वेरिएंट ऑफ कंसर्न के, माफ कीजिएगा, और पैंसठ वेरिएंट जो हैं वो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट यानी कि वी ओ ओ आई इसके केसेस जो हैं वो मिले हैं। वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो मिला है। आप सभी को पता होगा कि यही जो कप्पा वेरिएंट है ये इतना खतरनाक है दोस्तों, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि किस तरीके से राज्य में उस समय मौतों का आंकड़ा जो है वो बढ़ रहा था और जो वेरिएंट्स के, के रिपोर्ट मिली है वैसे जगहों से मिली। आप देखिए ईस्ट सिंहभूम जो कि बहुत ज्यादा दूसरी लहर में प्रभावित रहा था, हालांकि सरकार ऑक्सीजन की कमी से एक भी मौत झारखंड में सरकार ने नहीं माना था, लेकिन किस तरीके से हाय तौबा मची हुई थी दूसरी लहर में, ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। ईस्ट सिंहभूम में 43, इसके अलावा रांची से 10, हजारीबाग से 5, धनबाद के 4 और पलामू के 3 सैंपल्स में यह वेरिएंट मिला है। यानी कि उनचालीस सैंपल्स न तो वीओसी हैं न ही वीओआई हैं। 250 केस वेरिएंट ऑफ कंसर्न के हैं, पैंसठ वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट के केस हैं और यही चिंता का विषय है। अब हम बात करते हैं कि जिस कप्पा वेरिएंट के बारे में इतनी बातचीत हो रही है, जिस कप्पा वेरिएंट के बारे में कहा जा रहा है कि ये बहुत तेजी से फैलता है, यह वेरिएंट किस तरीके का है। तो जब मैंने विशेषज्ञों से बात की, राय लेने का प्रयास किया, कुछ झारखंड के भी कुछ बाहर के भी, तमाम लोगों ने जो जानकारी दी है वो चौंकाने वाली है। यह वेरिएंट जो है वो काफी तेजी से फैलता है, यह शरीर के इम्यून सिस्टम को धता बता देता है, चकमा दे देता है और शरीर के अंदर जो है ज्यादा नुकसान पहुंचाने की कैपेसिटी इस वायरस के अंदर है। और ये जो वेरिएंट है वो कम्युनिटी ट्रांसमिशन फैलाने में सक्षम है। ये जो पॉइंट मुझे लगा कहीं ना कहीं ये सबसे हैरत करने वाली बात है। कम्युनिटी ट्रांसमिशन आपने देखा झारखंड में किस तरीके से केसेस बढ़ रहे थे उस वक्त, और ये जो जांच रिपोर्ट आई है ये आगे के लिए एक चेतावनी है। अब हम बात कर लेते हैं जो सैंपल्स लिए गए थे 18 साल से कम इकसठ सैंपल्स यानी 7 प्रतिशत, 18 से 29 साल के 211 यानी कि 24 प्रतिशत, 30 से 44 साल के दो सौ निन्यानवे यानी कि 33 प्रतिशत, 45 से 60 साल के 225 यानी कि 25 प्रतिशत, 60 से अधिक के इक्यानवे यानी कि 10 प्रतिशत और अज्ञात 9 यानी कि एक प्रतिशत जो है ऐसे लोगों के सैंपल्स लिए गए थे। इन सैंपल्स को लेने के बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम ने भेजा था भुवनेश्वर लैब में और उसकी जो रिपोर्ट आई है वही रिपोर्ट मैं आपसे शेयर कर रहा हूं। अब सरकार नए सिरे से इस रिपोर्ट के बाद क्या-क्या तैयारियां कर रही है, तो देखिए राज्य सरकार जो है तीसरी लहर को लेकर पहले ही कह चुकी है कि तीसरी लहर का टोटल चीज, टोटल मैनेजमेंट जो होगा पिछली गलतियों को एक तरीके से सीख कर होगा। पिछली बार जो सबसे ज्यादा मिसमैनेजमेंट देखा गया था वो ऑक्सीजन सप्लाई से रिलेटेड था। हालांकि पूरे देश के अंदर उस वक्त सप्लाई की दिक्कत थी, ये आप सभी से छिपा हुआ नहीं है, लेकिन झारखंड में जो सबसे ज्यादा दिक्कत जो है लग रहा था, एक तो ग्रामीण इलाकों में जांच रिपोर्ट और जांच का पहुंचाना सही तरीके से, हालांकि सरकार ने अलग-अलग तरीके से अभियान चलाकर जो है इस कमी को पूरा करने का प्रयास किया था, लेकिन बहुत सारे जगहों से यह बात आई निकलकर सामने कि बहुत सारे जगहों पर सिर्फ कागजी कार्रवाई हुई थी। तो ये कुछ चीजें हैं दोस्तों जो हमें चिंता में डालते हैं। अब इस कप्पा वेरिएंट से क्या डरने की जरूरत है? तो जी हां, बिल्कुल डरने की जरूरत है, क्योंकि यह कप्पा वेरिएंट जो है वो कम्युनिटी ट्रांसमिशन के लिए जिम्मेदार होता है, सक्षम होता है, कैपेबल है। और अगर तीसरी लहर जिस तरीके से कहा जा रहा है कि अगस्त लास्ट तक, सितंबर में, या फिर हो सकता है कि झारखंड में और लेट अक्टूबर से शुरू हो, यह भी हो सकता है। तो अगर ये सारी चीजें होती है तो कहीं ना कहीं हमें कंसर्न तो रहना ही पड़ेगा इससे। और अब हम बात कर लेते हैं कि क्या तीसरी लहर में जब केसेस बढ़ेंगे तो लॉकडाउन लगेगा? यह भी एक बड़ा अहम सवाल है, क्योंकि जब सवालों की बातचीत हो रही है तो यह जानना बेहद जरूरी है। तो सब कुछ डिपेंड करता है दोस्तों आर फैक्टर पे। आर फैक्टर एक ऐसा फैक्टर होता है जो ये बताता है कि एक संक्रमित व्यक्ति कितनों को संक्रमित कर सकता है। अगर ये एक प्रतिशत से ज्यादा चला जाता है तो फिर लॉकडाउन की संभावनाएं उस पर्टिकुलर जगह पर बढ़ जाती है। तो अभी देखेंगे, इसमें इंतजार कीजिए, आगे जो भी अपडेट आएगा जरूर हम आप तक जो है पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाजत। जय हिंद, जय भारत।